मोदी वन और टू, एनडीए वन और टू में ज़्यादातर कौन सा योजना सफल रहा है और टू में कौन सा योजना को लोगों ने ज़्यादा पसंद किया है?
देखिए, 2014 में जब मोदी जी ने देश का नेतृत्व संभाला तो मेरे याद है मैं कृषि राज्य मंत्री था और ये जो मंत्रालय है एनिमल हस्बेंड्री डेयरी फिशरी, ये कृषि मंत्रालय का एक पार्ट होता था। और 2014 में हमारे मंत्रालय का बजट जो एग्रीकल्चर और एनिमल हस्बेंड्री सब कुछ मिलाकर था वो करीब बाईस हज़ार करोड़ रुपए था। और आज अगर मैं बात करूं 2019 में मंत्रालय अलग बना, एनिमल हस्बेंड्री डेयरी और फिशरी। 2014 से 19 के बीच में हमारा मुख्य रूप से एनिमल हस्बेंड्री में हम दो योजनाएं लेकर आए। राष्ट्रीय गोकुल मिशन, उसका एक सोच थी कि, और दूसरा मत्स्य पालन के लिए हम लेकर आए ब्लू रिवोल्यूशन। प्रधानमंत्री ने पहली बार शब्द दिया कि ब्लू इकोनॉमी, उससे पहले कभी मत्स्य पालन पे फिशरी पे इतना एम्फेसिस पूरे कंट्री में नहीं रहा, लेकिन प्रधानमंत्री की सोच थी कि एक गरीब जो मछुआरा है उससे जुड़ा हुआ है और बहुत से एंटरप्रेन्योर्स में आ सकते हैं। राष्ट्रीय गोकुल मिशन की कल्पना इसलिए की गई कि आज़ादी के बाद हमारा फोकस रहा कि जो हमारी इंडिजिनस ब्रीड थी, जो देसी गाय कह सकते हैं या ब्रीड्स कह सकते हैं, उनकी तरफ से कहीं ना कहीं हमारा फोकस हटा और हम क्रॉस ब्रीडिंग की तरफ चले गए। क्रॉस ब्रीडिंग में जाते रहे और एक ऐसा आ गया कि जो हमारी इंडिजिनस ब्रीड थी वो समाप्ति की ओर थी करीब करीब। तो उसको ध्यान में रखते हुए हम राष्ट्रीय गोकुल मिशन लेकर आए और एक तरह से भारत सरकार का जो ध्यान था वो क्रॉस ब्रीडिंग से हटकर इंडिजिनस ब्रीड की तरफ आया। और मैं ये कह सकता हूँ कि पिछले आठ सालों में जो इंडिजिनस, इंडिजिनस ब्रीड जिनके बारे में कोई सोचता नहीं था, चाहे वो गिर है, चाहे वो साहिवाल है, चाहे वो राठी है या और बहुत सी इंडिजिनस ब्रीड्स हैं, उन पर हमने काम शुरू किया। और आज आप देखेंगे तो 2011 के सेंसस से 2019 के सेंसस में लगातार इंडिजिनस ब्रीड की संख्या बढ़ती घटती चली गई। और आज स्थिति है कि दोबारा हम इंडिजिनस ब्रीड की तरफ ध्यान देकर उनको ऊपर उठा रहे हैं। ब्लू रिवोल्यूशन का इतना बड़ा इम्पैक्ट आया कि देश में किसी भी सेक्टर की इतनी ग्रोथ रेट नहीं रही जितनी फिशरी सेक्टर की रही है। आप कह सकते हैं करीब लगातार पिछले आठ सालों से हम सेवन टू नाइन परसेंट के बीच में टेन परसेंट तक हम ग्रोथ रेट पर गए हैं। तो 2019 तक हमारी दो योजनाएं मुख्य तौर पर चली। 2019 में नई सरकार बनने के बाद प्रधानमंत्री जी ने एनिमल हस्बेंड्री, डेयरी और फिशरी को अलग मंत्रालय किया। तो जो बाईस हज़ार करोड़ से 2014 में हम चले थे, आज एग्रीकल्चर मिनिस्ट्री का अपने आप में बजट करीब मेरे विचार से एक लाख बत्तीस हज़ार करोड़ रुपए बजट है, जो बाईस हज़ार करोड़ दोनों का मंत्रालय का मिला था। आज मेरे मंत्रालय का भी एनिमल हस्बेंड्री, डेयरी और फिशरी आप कह सकते हैं कि बजट ही करीब आठ हज़ार करोड़ के करीब बजट है। और उसके अलावा जो आत्मनिर्भर भारत में हम कई स्कीम लेकर आए वो इससे अलग है। Animal husbandry infrastructure development fund हो या डेयरी इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट फंड हो या फिशरी डेवलपमेंट फंड हो, ये फंड अलग है जो एंटरप्रेन्योर्स के लिए या डेयरी कोऑपरेटिव्स के लिए या फिशरी के बड़े सेक्टर के लिए हार्बर बनाने के लिए प्रधानमंत्री ने दिया। तो आप समझ सकते हैं कि शायद ही इस देश में बाईस हज़ार करोड़ से आज हम दोनों मंत्रालय का बजट अगर मिलाएंगे तो फंड्स को मिलाएंगे तो डेढ़ लाख करोड़ के करीब हम पहुंचते हैं। तो आठ साल में बाईस हज़ार करोड़ से और डेढ़ लाख करोड़ की जर्नी ये दिखाती है कि इस सरकार का फोकस एग्रीकल्चर या एनिमल हस्बेंड्री या फिशरी पर कितना बड़ा रहा होगा सर। इस बार की 2019 से के बाद हमने लगातार अपने जो फोकस वो चेंज किया है एनिमल हस्बेंड्री सेक्टर में विशेष रूप से। हमने पूरे देश में पहले केंद्र सरकार मात्र मदद करती थी वैक्सीनेशन में, वो भी सिर्फ एफएमडी वैक्सीनेशन में। आज केंद्र सरकार ने वो मदद करती थी, पूरा नहीं करते थे। आज भारत सरकार की तरफ से साढ़े तेरह हज़ार करोड़ की एक ही योजना है जो एफएमडी और ब्रूसेलोसिस वैक्सीनेशन के लिए, और ये भारत सरकार का हंड्रेड परसेंट भारत सरकार का, इसमें प्रदेश सरकार को कोई भागीदारी नहीं है। उसके बाद हम पिगरी के लिए स्वाइन फीवर की वैक्सीन लाए, वो भी भारत सरकार अपनी तरफ से लगातार कर रही है। गोट और शीप के लिए हम पीपीआर लेके आए। तो एक तरह से कह सकते हैं जितनी भी वैक्सीनेशन है जो एनिमल हस्बेंड्री सेक्टर की है वो सारी की सारी एक तरह से केंद्र सरकार ने आज अपने हाथ में है। केंद्र सरकार अपने द्वारा उस बात को इम्प्लीमेंट कर रही है। ट्रीटमेंट नहीं मिल पाता था किसानों को, चूँकि ह्यूमन की तरह एनिमल्स को हम नहीं लेकर जा सकते हॉस्पिटल से, तो हॉस्पिटल दूर दूर तक है वेटनरी हॉस्पिटल, कोई दस किलोमीटर पड़ेगा, कोई पंद्रह किलोमीटर पड़ेगा। उसके लिए हमने मोबाइल वेटनरी क्लिनिक लेकर आए और पूरे कंट्री में इस साल हमने पिछले साल एक साल के अंदर अंदर करीब साढ़े चार हज़ार मोबाइल वेटनरी क्लिनिक देने का प्रयास किया है करीब करीब हर ब्लॉक में। ये तो शुरुआत है, आप कह सकते हैं शुरुआत है, तो आगे कहाँ जाएंगे। इसी तरह से फिशरी में जो पिछली सरकार में हमारा ब्लू रिवोल्यूशन था, इस बार हम प्रधानमंत्री मत्स्य संपदा योजना लेकर आए हैं और ये भी करीब बीस हज़ार करोड़ की एक योजना है जो इस बार है। तो आप कह सकते हैं जिस मंत्रालय को कभी कोई पूछता नहीं था और जो किसान के और गरीब किसान के बिल्कुल नज़दीक आप कह सकते हैं।
मंत्रालय अलग होने के बाद दो मेजर स्कीम है आपका।
जी देखिए, मंत्रालय अलग होने के बाद हम वैक्सीनेशन, टोटली वैक्सीनेशन हम लोगों ने अपने हाथ में लिया, मोबाइल वेटनरी क्लिनिक हम लेकर आए, फिशरी के लिए हम प्रधानमंत्री मत्स्य संपदा योजना लेकर आए और राष्ट्रीय गोकुल मिशन जो पहले से था वो स्कीम भी हमने शुरू की।